आने वाले अंतरिम बजट में मोदी सरकार देश के लोगों को बड़ातों हिफादेने जा रही है। सरकार देश के हर नागरे को बिना शर्ट एक तयरकम देती है। कुछ खास तकों जैसे गरीबी रेखा के नीचे रहने वालों को अगर ये सुविधा दी जाती है तो इसे पार्शल बेसिक इंकम कहते हैं। वैसे ये एक सरकारी योजना है जिसके तहट किसी देश की सरकार अपने हर नागरे को हर महीने एक निश्चित रकम देती है। इसके तहट परिबार के हर सदस एक खाते में निश्चित रकम डाली जाएगी। ये कौनसेप्ट दुनिया के कई देशों में है जहां बेरोजगार लोगों को सरकार कुछ पैसा देती है ताकि वो अपनी जरूरत के कुछ कर्चे पूरे कर सके। फिलहाल मोधी सरकार ने विभिन मंत्रालियों से ये प्रस्ताव मांगा है के इसे कैसे लागू किया जाए। क्या शुरू में इसे सिर्फ किसानों के लिए लागू किया जाए या फिर सभी को इसके दाएरे में लाया जाए।